Aesop की दंतकथाओं से एक राजा की कामना करने वाले मेंढकों की कहानी। मेंढक खुद पर शासन करते करते थक चुके थे। उनके पास इतनी आज़ादी थी कि इसने उन्हें बिगाड़ दिया था और उन्होंने कुछ भी नहीं किया, बल्कि ऊब कर बैठने के लिए बैठे थे और एक ऐसी सरकार की कामना कर रहे थे जो उन्हें धूमधाम और रॉयल्टी के प्रदर्शन के साथ मनोरंजन कर सके और उन्हें एक तरह से शासन कर सके। उन पर शासन किया जा रहा था। उनके लिए दूध और पानी की सरकार नहीं, उन्होंने घोषणा की। इसलिए उन्होंने राजा के लिए बृहस्पति को एक याचिका भेजी। बृहस्पति ने देखा कि वे कितने सरल और मूर्ख प्राणी थे, लेकिन उन्हें शांत रखने और उन्हें यह सोचने के लिए कि उनके पास एक राजा है, उसने एक विशाल लकड़ी को नीचे फेंक दिया, जो एक बड़े छींटे के साथ पानी में गिर गया। नए राजा को कोई भयानक दैत्य समझकर मेंढकों ने खुद को सरकंडों और घासों के बीच छिपा लिया। लेकिन जल्द ही उन्हें पता चल गया कि किंग लॉग कितना पालतू और शांत स्वभाव का था। कुछ ही समय में छोटे मेंढक उसे गोता लगाने के मंच के लिए इस्तेमाल कर रहे थे, जबकि बड़े मेंढकों ने उसे एक सभा स्थल बना दिया, जहां उन्होंने जोर-जोर से जुपिटर से सरकार के बारे में शिकायत की। मेंढकों को सबक सिखाने के लिए देवताओं के शासक ने अब फ्रॉगलैंड का राजा बनने के लिए एक सारस भेजा। सारस पुराने राजा लॉग से बहुत अलग प्रकार का राजा साबित हुआ। उसने बेचारे मेंढकों को दाएं बाएं निगल लिया और उन्होंने जल्द ही देखा कि वे कितने मूर्ख थे। शोकाकुल बदमाशों में उन्होंने बृहस्पति से क्रूर अत्याचारी को दूर करने के लिए विनती की, इससे पहले कि वे सभी नष्ट हो जाएं। कैसे अब बृहस्पति रोया, क्या आप अभी तक संतुष्ट नहीं हैं? आपके पास वह है जो आपने मांगा था और इसलिए आपके दुर्भाग्य के लिए केवल आप ही दोषी हैं। कहानी की शिक्षा है। सुनिश्चित करें कि आप बदलने की कोशिश करने से पहले अपनी स्थिति में सुधार कर सकते हैं।